Hello my beauty queens, welcome back to my channel. आज की वीडियो में देखेंगे concealer कैसे लगाएं, चेहरे के दाग धब्बों को concealer की मदद से करेक्ट कैसे करें, अंडर आई डार्कनेस को कंसील कैसे करें और चेहरे को स्कल्प्ट, कॉन्टोर या हाईलाइट करने के लिए concealer लगाने का सही तरीका क्या है वो इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। और मैं यूज़ करने वाली हूँ Maybelline New York instant age rewind concealer. So Maybelline ने मुझे ये पीआर पैकेज सेंड करा जिसमें उन्होंने सेंड करे हैं इंस्टेंट एज रिवाइंड concealer के नाइन शेड। सो अगर आप मेकअप में शुरुआती हो, बिगनर हो, नया नया मेकअप करना सीखा है तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। मैं concealer के बारे में सारी बातें इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ, किस तरह से अपने लिए concealer चुने, apply किस तरह से करें to contour, correct and conceal your face. So let's get started.
So so, सबसे पहले देखेंगे Maybelline instant age rewind concealer के साथ चेहरे के ऊपर pigmentation या दाग धब्बों को कैसे छुपाएं। जैसे कि आप देख सकते हो मेरे चेहरे के ऊपर काफ़ी ज़्यादा pigmentation है। pigmentation को छुपाने के लिए concealer में से अपनी स्किन टोन से डार्कर शेड का चुनाव करें। pigmentation को छुपाने के लिए मैंने यहाँ पे कैरेमल शेड पिक करा है। Maybelline age rewind concealer के साथ एप्लीकेशन प्रोसेस भी बहुत आसान हो जाता है क्योंकि ये सिर्फ वन क्लिक में ही प्रोडक्ट को डिस्पेंस कर देता है। बस जब आप फर्स्ट टाइम प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हो तो थोड़ा ज़्यादा रोटेट करना पड़ता है, बट लेटर ऑन एक ही रोटेट में प्रोडक्ट डिस्पेंस हो जाता है। अब जहाँ जहाँ पे मुझे pigmentation है वहाँ पे कुशन टिप की मदद से मैंने प्रोडक्ट apply करा एंड then finger tip के साथ मैं इसको ब्लेंड कर रही हूँ। ये बहुत ही आसानी से सीमलेसली ब्लेंड हो जाता है। ब्लेंडिंग के लिए आप ब्रश या स्पंज का भी इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आपको ये कन्फ्यूजन रहती है पहले फाउंडेशन लगाना या concealer, तो ध्यान रखें pigmentation या डार्क स्पॉट है तो उसको कवर करने के लिए पहले डार्कर शेड concealer लगाना है, देन उसके ऊपर फाउंडेशन लगा सकते हैं। जैसे मैंने पहले pigmentation को कवर किया, अब अगर मुझे फाउंडेशन लगाना होगा तो मैं इसके ऊपर लगा सकती हूँ, या मैं अपनी स्किन टोन का मैचिंग concealer लगा के भी फुल फेस मेकअप कर सकती हूँ। देन नेक्स्ट स्टेप में मेरी अंडर आई एरिया को कंसील करने के लिए मैं अपनी स्किन टोन के साथ मैचिंग शेड इस्तेमाल करूँगी। यहाँ पे मैंने बटर स्कॉच शेड पिक करा है। वन क्लिक के साथ प्रोडक्ट को डिस्पेंस करने के बाद मैं इसको अंडर आई एरिया पर डॉट करके apply कर रही हूँ and then again finger tip की मदद से ही मैं इसको ब्लेंड कर लूँगी। Maybelline instant age rewind concealer की मीडियम टू हाई कवरेज है। ये स्किन के ऊपर बहुत ही लाइट वेट है, नेचुरल लुकिंग इफेक्ट देता है। अंडर आई को कंसील करने के बाद फिंगर टिप के ऊपर जितना प्रोडक्ट बचा था उसको मैंने आईलिड के ऊपर apply कर लिया और उसके बाद मैं दोबारा से ले रही हूँ shade butter scotch. Full face के ऊपर अगर रोज़ाना में आप मेकअप करना चाहते हो बिना फाउंडेशन के, ऐसा I mention अपनी स्किन टोन के साथ मैचिंग concealer शेड का इस्तेमाल करें। सो बटर स्कॉच शेड मेरी स्किन टोन के साथ परफेक्टली मैच हो रहा है। सो, पहले मैंने करेक्ट करा, देन मैंने कंसील करा, उसके बाद स्किन टोन के साथ मैचिंग शेड को फुल फेस के ऊपर डॉट करा कुशन टिप के साथ एंड देन फाउंडेशन ब्रश के साथ मैं इसको ब्लेंड कर रही हूँ। और आप देख सकते हो एफर्टलेसली ये concealer मेरी स्किन के ऊपर ब्लेंड हो रहा है, कितना बढ़िया नेचुरल एंड Flawless लुक आ रहा है मेरी स्किन के ऊपर। हम आगे देखेंगे इंस्टेंट एज रिवाइंड concealer के साथ फेस को स्कल्प्ट कैसे दिखा सकते हैं।
अगर आपको फेस को कॉन्टोर करना है तो concealer में से अपनी स्किन टोन से दो शेड डार्कर शेड का चुनाव करें। यहाँ पे मैं अपने फेस को ब्राइटन और हाईलाइट करने वाली हूँ, इसलिए मैंने लाइट शेड चुना है। ये है शेड मीडियम। इसको मैंने अंडर आई एरिया और आउटर कॉर्नर और लिप्स से ऊपर जाते हुए इस तरह से apply करा है। सो, इस तरह से apply करने के साथ आप अपने फेस को थोड़ा और ज़्यादा अपलिफ्टेड दिखा सकते हो। जिस तरह का भी आप रिजल्ट अचीव करना चाहते हो उस हिसाब से concealer शेड पिक करके apply करना है। Maybelline instant age rewind concealer, इसमें नाइन डिफरेंट शेड्स अवेलेबल हैं और इसका प्राइस है सिर्फ सिक्स नाइन्टी नाइन रुपीज़। ये ट्रैवल फ्रेंडली भी है, कॉम्पैक्ट साइज़ है इसका, आप इसको अपने बैग में कैरी कर सकते हो और ये वन प्रोडक्ट है जो आपको हेल्प कर सकता है कंसील, करेक्ट एंड कॉन्टोर करने में। और यहाँ पे आप देख सकते हो जिस तरफ मैंने लाइटर शेड concealer इस्तेमाल करा है वहाँ पे मेरा फेस कैसे लिफ्टेड दिखाई दे रहा है as compare to other side of my face जो कि एकदम फ्लैट दिखाई दे रहा है। तो इस तरह से concealer के डिफरेंट शेड्स का इस्तेमाल करके अपने चेहरे को करेक्ट भी कर सकते हो, कंसील भी कर सकते हो और स्कल्प्ट एंड कॉन्टोर भी कर सकते हो। सो ये है मेरा फाइनल लुक। आप देख सकते हो स्किन कितनी Flawless लग रही है और यहाँ पे मैं आपके साथ बिफोर एंड आफ्टर भी शेयर कर रही हूँ, so you can see the difference by yourself. I am totally in love with this concealer. मैं आपको हाईली रिकमेंड करूँगी इस concealer को ज़रूर चेकआउट करें, आपको ये बहुत पसंद आएगा।
तो आई होप गर्ल्स कि अब आपको क्लियर हो गया होगा concealer कैसे लगाना है, अलग अलग concealer shades को apply किस तरह से करना है to contour, correct and conceal. और इसके साथ साथ बिना फाउंडेशन में रोज़ाना का मेकअप करने के लिए भी आप concealer का इस्तेमाल किस तरह से कर सकते हैं। सो, अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी है तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने Maybelline New York instant age rewind concealer का लिंक डाल दिया है, तो वहाँ पे आप इस प्रोडक्ट को चेकआउट कर सकते हो। शेड नेम भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दिए हैं। So that's all for this video. Thank you so much for watching. Love you all. Bye.